Hello students, welcome to Genius IAS। हम कर रहे हैं general science MCQ series, तो स्वागत है आपका MCQ सीरीज में। हमारा टॉपिक था लाइट, तो लाइट से रिलेटेड हमने बहुत सारे फिनोमेना पढ़े हुए हैं, reflection, refraction, total internal reflection. तो प्रीवियस एग्जाम में जो भी क्वेश्चन इनसे रिलेटेड आपसे पूछे गए हैं, या लाइट में जो चीज़ें हम किससे देख पाते हैं, आईज के थ्रू, तो आई के अंदर कोई डिफेक्ट हो जाता है तो वो हम किससे ठीक कर पाते हैं, तो उन्हीं पे बेस्ड कुछ और क्वेश्चन करते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने टॉपिक के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following lens is used to minimise myopia. Myopia को सही करने के लिए क्या करना चाहिए? सबसे पहले हमें मायोपिया पता होना चाहिए। मायोपिया क्या है? मायोपिया यानी शॉर्ट साइटेडनेस, शॉर्ट साइटेडनेस, ठीक है, मतलब आप नजदीक का देख पाते हो। प्रॉब्लम किस में है? टू सी डिस्टेंट ऑब्जेक्ट्स, यानी दूर का नहीं देख पाते, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि जो आई का फार पॉइंट है, फार पॉइंट ऑफ आई क्या होता है? फार पॉइंट यानी जो सबसे लास्ट पॉइंट जहां तक हम देख पाते हैं वो क्या है? वो है इन्फिनिटी। अब इन्फिनिटी से वो थोड़ा आगे बढ़ जाता है, तो इसलिए इमेज कहाँ बनेगी? इसमें इमेज जो है रेटिना से पहले बनेगी, इन फ्रंट ऑफ रेटिना। तो क्या होगा, और बननी कहाँ चाहिए आपकी? रेटिना पे। तो इसीलिए हमें क्या हो जाता है, देखने में प्रॉब्लम होती है दूर के ऑब्जेक्ट्स को। तो उसे ठीक करने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे कॉन्केव लेंस का। क्लियर? नेक्स्ट है, देखो कॉन्वेक्स लेंस हमने किसमें किया था? हाइपरमेट्रोपिया या फार साइटेडनेस में, और सिलेंड्रिकल लेंस यूज करते हैं प्रेस बायोपिया। ये क्या है? ये होता है जरा दृष्टि दोष, मतलब ओल्ड एज की वजह से जब आपकी सिलियरी मसल्स वीक हो जाती हैं तो वो लेंस की फोकल लेंथ को चेंज नहीं कर पाती, ठीक है। मतलब नज़दीक का दिखने में भी प्रॉब्लम होती है और दूर का दिखने में भी प्रॉब्लम होती है, तो उस टाइम हम बाईफोकल या सिलेंड्रिकल लेंसेज का इस्तेमाल करते हैं। क्लियर? चलिए, When a person enters into a dark room from the strong light area, जब कोई पर्सन बाहर से, यानी आप धूप में से आए हो और घर में बिल्कुल अंधेरा है, ठीक है, और आप एंटर किए, he is not able to see clearly for some time, तो कुछ टाइम तक आपको कुछ नहीं दिखता, तो ऐसा ही उस पर्सन के साथ हो रहा है। Later he gradually begins to see things, तो कुछ टाइम बाद उसे दिखाई देने लग जाता है। ऐसा क्यों हुआ? दिस इज बिकॉज, ऐसा क्यों हुआ? बिकॉज हमारी आई जो है वो क्या है, वो फेमिलियर है किसके साथ? डार्कनेस के साथ, क्योंकि हमारी आईज के अंदर दो टाइप की सेल्स हैं, कौन कौन सी? कॉन्स और रोड सेल्स। कहाँ होती है ये? ये रेटिना की सेल्स हैं। तो कॉन्स होती है किसके लिए? डे विजन के लिए या लाइट विजन के लिए, ठीक है। और रोड सेल्स होती हैं नाइट विजन के लिए या डिम लाइट में या डार्कनेस के लिए। तो इस तरीके से हमारी सेल्स अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं, लेकिन कुछ सेकंड के लिए, मतलब एकदम से एडजस्ट नहीं हो पाती, तो यानी थोड़ा सा टाइम लगता है, ठीक है। For a while they have to adjust themselves. So change in size of pupil, no. Changes in diameter and focal length of lens, no. Bleaching and reformation of rhodopsins, no. Eyes become familiar with darkness in course of time, क्योंकि आईज जो है कुछ टाइम के अंदर अपने आप डार्कनेस के अकॉर्डिंग अडप्ट हो जाते हैं। क्लियर? नेक्स्ट है जो change in size of pupil है वो किसको रेगुलेट करेगा कि कितनी आई के अंदर लाइट आनी चाहिए, ठीक है, वो इसलिए इस्तेमाल करते हैं। Reading glasses are made from which type of lens? देखो जो रीडिंग ग्लास, अब रीड आप कितनी दूर से करते हो, जो आपका नियरेस्ट पॉइंट है आई का, नियर पॉइंट या नियरेस्ट पॉइंट आप जो क्या होंगे वो कितना है, वो है आपका 25 सेंटीमीटर। कहने का मतलब ये है कि जो हमारी सिलियरी मसल्स हैं वो फोकल लेंथ को चेंज कर तो देती हैं, इंक्रीज भी कर देती हैं, डिक्रीज भी कर देती हैं, लेकिन उनकी भी एक लिमिट है। तो 25 सेंटीमीटर के डिस्टेंस से अगर ज़्यादा आप नज़दीक चीज़ों को लाओगे तो क्या होगा, फिर आपको सिर दर्द होना शुरू हो जाए। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर स्ट्रेस बढ़ेगा मसल्स के, ठीक है। तो मसल्स पे स्ट्रेस कब बढ़ेगा, जब आपका पॉइंट कितना है, 25 सेंटीमीटर से भी कम है, ठीक है। तो ये हम जो यहाँ पे सही एडजस्टेबल है हमारी आईज या मसल्स, वो कौन सी है, उस पॉइंट को बोलते हैं नियरेस्ट पॉइंट ऑफ आई, या फिर कह सकते हैं least distance of distinct vision. मतलब देखने के लिए या पढ़ने के लिए जो कम से कम दूरी से हमें बुक्स वगैरह रखनी चाहिए वो कितनी है, 25 सेंटीमीटर।
सो, अब यानी आपको नजदीक का दिखने में प्रॉब्लम होगी, और जब नजदीक का दिखने में प्रॉब्लम होगी तो वो क्या हुआ, वो हुआ आपका हाइपरमेट्रोपिया। तो ये हो गया आपका कॉन्वेक्स लेंस। क्लियर? चलिए नेक्स्ट है the focusing in eye is done by. जो आई है ना उसके अंदर फोकस कैसे बनता है, मतलब या तो कॉन्केव लेंस होगा या वो कॉन्वेक्स लेंस होगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, उसकी कॉन्वेक्सिटी में चेंज आएगा, किसके अंदर, लेंस की। So change in convexity of the lens. Clear? तो इसकी वजह से क्या होगा, आई फोकस कर पाती है। नेक्स्ट है which one of the following statement is not correct. कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है? सबसे पहले मिराज क्या होता है, मिराज होती है मृग तृष्णा या मरीचिका या प्रकाशीय दृष्टि भ्रम। ठीक है, प्रकाशीय दृष्टि भ्रम मतलब ये सारे के ये क्या है, ऑप्टिकल इल्यूजन है, प्रकाशीय दृष्टि भ्रम है। कैसे हुआ? Due to total internal reflection of light. तो बिल्कुल सही बात है। यानी जैसे अपने राजस्थान वगैरह में या बिल्कुल जो रेत होता है, रेत ही रेत, और बहुत तेज धूप है, तो आपको, आप दूर से देखोगे तो वो चीजें आपको थोड़ा सा ऊपर दिखती हैं, या फिर वहां पे क्या दिखेगा, रोड पे चल रहे हो तो ऐसा लगता है कि जैसे वहां पे पानी हो, लेकिन जब पास जाके देखते हो तो वहां पे पानी नहीं होता। तो ये सारा का सारा क्या होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से होता है। तो उसे ही हम बोलते हैं mirage. Then concave mirror are use in search light. Search light में हमें क्या चाहिए कि वहां पे फोकस कर जाए चीजें, है ना। अगर फोकस नहीं करेंगे तो हमें रोड के गड्ढे नहीं दिखेंगे। अगर आप ऐसे लाइट ऑन करो या फिर आप टॉर्च से कुछ भी ढूंढ रहे हो, ठीक है, टॉर्च लाइट या सर्च लाइट बात एक ही है, तो अगर आप कुछ ढूंढ रहे हो और उस पर अगर फोकस नहीं होगा, यानी वो लाइट ऐसे डाइवर्ज हो जाएगी, तो क्या होगा, चीजें आपको नहीं मिल पाएंगी। इसलिए फोकस होना जरूरी है। तो ये भी आपका क्या है, करेक्ट। इन समर व्हाइट और light coloured clothes are preferred to dark coloured clothes generally. Summers में हम क्या करते हैं, लाइट कलर पहनते हैं डार्क कलर के बजाय, क्योंकि डार्क कलर क्या करते हैं, ज़्यादा सनरेज को एब्जॉर्ब करते हैं और हमें ज़्यादा स्वेटिंग होती है और हमें ज़्यादा गर्मी फील होती है। Convex mirror with a small aperture is used by doctor to examine ear, nose, throat of a patient. हमेशा क्या करते हैं, छोटी चीज को बड़ा करके दिखाने के लिए, यानी रियल और मैग्नीफाइड इमेज करने के लिए कौन सा मिरर होता है, कॉन्केव मिरर। तो आंसर क्या होगा, क्या पूछा है, नोट करेक्ट, तो आंसर होगा आपका डी, क्योंकि कॉन्वेक्स दिया हुआ है। तो ईएनटी स्पेशलिस्ट कौन सा मिरर यूज करते हैं, कॉन्केव मिरर।
क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्या है, the mirror which is used in search light. अभी क्या था हमने, कौन सा मिरर है? Concave mirror. The least distance of distinct vision, मतलब आईज के लिए सबसे मिनिमम दूरी कितनी होनी चाहिए अच्छे से देखने के लिए? 25 सेंटीमीटर। और ज़्यादा कुछ भी हो सकती है, बस ये नहीं हो सकती, ठीक है। इसने पूछा है मिनिमम कितनी है, तो 25। अब उससे ज़्यादा 75, 100, 150 कुछ भी हो, लेकिन 25 से कम नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट है for normal eyes what is the minimum distance, वही है फिर से 25 centimetre. When beams of red, blue and green light fall on the same spot, अगर हम तीनों को एक ही स्पॉट पे डाल देते हैं, देखो जो सन है ना उसके अंदर जो सनलाइट है उसके अंदर सेवन कलर्स हमने पढ़े थे, बट इनमें जो मेन कलर है ना, अगर हम प्राइमरी कलर्स की बात करें तो वो होते हैं आपके ब्लू, ग्रीन और रेड। लेकिन कभी कभी क्या होता है, ब्लू, ग्रीन, येलो भी आप कह सकते हो, ठीक है। तो दोनों ही ऑप्शन आपके सही होंगे, लेकिन अगर दोनों दिए हैं तो आपको ये वाला ज्यादा प्रेफर करना है, ब्लू, ग्रीन, रेड। क्लियर? तो जब हम इन तीनों कलर को मिला देंगे ना तो भी व्हाइट कलर देगा, और अगर हम सारे कलर भी मिला रहे हैं तो भी व्हाइट लाइट बनेगी। अब इसका मतलब ये हुआ कि इन तीनों कलर को मिला के हम कोई भी कलर बना सकते हैं, ठीक है। सो ये होगा आपका आंसर व्हाइट लाइट। नेक्स्ट है change of focal length of an eye lens is caused by action of. जो आई लेंस होता है उसकी फोकल लेंथ में चेंज किसकी हेल्प से होता है? सिलरी मसल्स की हेल्प से। तो ये होगा आपका आंसर सिलरी मसल्स। प्यूपिल क्या करता है? प्रिवेंट या रेगुलेट लाइट, कि कितनी लाइट हमारी आंखों के अंदर आनी चाहिए, to enter the eyes. Retina क्या होता है? इमेज फॉर्मेशन, ठीक है। आयरिश क्या करता है? प्रोवाइड कलर। आपने देखा होगा किसी की ब्लू आईज है, किसी की रेड है, ब्लैक है, ब्राउन है, तो वो सारे किसकी वजह से होते हैं? आयरिश। तो आयरिश की ओपनिंग को हम क्या बोलते हैं? प्यूपिल।
क्लियर? एक और पार्ट होता है कॉर्निया, जो कि थिन ट्रांसपेरेंट मेम्ब्रेन होती है जिसके थ्रू लाइट एंटर करती है। तो हम पूछा जाता है कि डोनेशन में कौन सा पार्ट हम देते हैं, तो आई डोनेशन में हम कॉर्निया डोनेट करते हैं। क्लियर? चलिए, if the lens power of glass is plus two dioptre, power जो होती है किसी भी लेंस की उसे हम डायप्टर में मेजर करते हैं, ठीक है। और वन डायप्टर किसके इक्वल होता है? ये होता है मीटर इनवर्स। देन पावर क्या होगी? वन बाई एफ, यानी फोकल लेंथ का अपोजिट। अगर फोकल लेंथ कितनी है आपकी, यहाँ पे दिया हुआ है, पावर कितनी दी हुई है, P is equal to two D. तो इसका मतलब डॉक्टर आपको इसी तरीके से लिखते हैं स्पेक्स का number two D, two point five D, है ना, तो यो उसकी पावर होती है। तो पावर अगर दी हुई है तो एफ क्या हो जाएगा, एफ हो जाएगा वन बाई पी, मतलब वन बाई टू। इसका मतलब क्या हुआ, पॉइंट फाइव मीटर बन गया, ठीक है। पॉइंट फाइव मीटर है तो अगर हम इसके सेंटीमीटर बनाएंगे तो वन मीटर में कितने सेंटीमीटर, हंड्रेड, तो कितना हो जाएगा ये पॉइंट फाइव में कितने होंगे, पॉइंट फाइव इंटू हंड्रेड, मतलब फिफ्टी सेंटीमीटर। क्लियर? तो आंसर क्या होगा आपका, फिफ्टी सेंटीमीटर। क्लियर है जी? चलिए नेक्स्ट है पावर ऑफ सन ग्लास। जो सन ग्लास हम यूज करते हैं उसके लिए कोई पावर नहीं होती, that was of zero dioptre. So power of a lens is measured in, power को हम किस में मापते हैं, डायप्टर में। कैंडला किसकी है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी, कि जो लाइट आ रही है उसकी इंटेंसिटी कितनी है, तीव्रता कितनी है, मतलब तेज है, जैसे आप बोलते हो बहुत तेज धूप है, कड़ी धूप होती है, है ना, तो वो क्या है, कड़ी तेज, ये क्या बता रही है उसकी इंटेंसिटी को। क्लियर? और ल्यूमन होता है आपका मैग्नेटिक फ्लक्स। ये क्या चीजें हैं, ये हम इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। Then which one of the following combination of aperture ठीक है। So which of the following combinations of aperture and shutter speed of camera will allow the maximum exposure? देखो कैमरा के अंदर मैक्सिमम एक्सपोजर तब होगा जब उसकी शटर स्पीड क्या होगी, ज़्यादा हो, कम होगी। ठीक है, अगर उसकी शटर स्पीड कम होगी तो उससे क्या होगा, वो ज़्यादा से ज़्यादा और अच्छे से फोकस कर पाता है कैमरा। तो क्या होनी चाहिए, स्पीड मिनिमम किस में है, वन बाई सिक्सटी, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। Then retina of eye is comparable to which of the following part of traditional camera. जो रेटिना है उस पर क्या बनती है, इमेज फॉर्मेशन के लिए। कैमरे में इमेज कहाँ पे बनती है, फिल्म पे, तो इसलिए किससे रिजेंबल करेगा, फिल्म से। Clear. In human eye image of object forms at, human eye के अंदर इमेज कहाँ बनती है, रेटिना पे। बाकी हमने पढ़ लिए थे, आयरिस कलर के लिए है और प्यूपिल रेगुलेशन या prevention of eyes and prevention of light entering into the eyes, और रेटिना किसके लिए है, इमेज फॉर्मेशन के। Then colour of an opaque object is due to the colour it. किसी भी ओपेक ऑब्जेक्ट का कलर किसकी वजह से, तो ओपेक ऑब्जेक्ट पे जब लाइट गिरती है तो क्या होगा, टकरा के वापस चल जाती है, इसे हम क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्शन। तो जो भी कलर ये रिफ्लेक्ट करेगा वो क्या होगा, उसका कलर बताएगा, तो ये क्या होगा, रिफ्लेक्शन की वजह से। Then colour in a colour TV is produced by a combination of three basic colour, they are. अभी हमने डिस्कस किया था कि बेसिक थ्री कलर कौन कौन से होते हैं, ब्लू, ग्रीन और रेड। तो क्या होगा, जो इन्हें बोलते हैं हम प्राइमरी कलर, और बाकी कलर जो हम इनसे निकाल रहे हैं मिक्स मैच करके, तो वो क्या होंगे, सेकेंडरी। और प्राइमरी या सेकेंडरी का आपस में मिला के या सेकेंडरी सेकेंडरी को आपस में मिला के जो भी हम कलर बनाएंगे वो क्या होंगे, टर्शरी कलर। तो ब्लू, ग्रीन, रेड क्या होंगे आपके, प्राइमरी कलर। तो बेसिक कलर क्या होंगे, ब्लू, ग्रीन और रेड। क्लियर है? सो ये थे कुछ क्वेश्चंस, बाकी क्वेश्चन हम नेक्स्ट एक्सरसाइज में करेंगे। Thank you, have a nice day, good luck for your exam.